हलो दोस्तों मैं सबसे लोग प्रिय फिल्मों के अवतार दो पर चर्चा करने जा रहा हूँ अवतार दवे अफ वाटर जिसे अवतार दो के नाम से भी जाना जाता है एक आगामी अमेरिकी महाकाव्य विज्ञान कथा फिल्म है जिसका निर्देशन जेम्स कैमरून ने किया है और 20 विन सदी के स्ट्योडियो द्वारा निर्मित है अवतार 2009 के बाद कैमरून की अवतार फ्रेंचाईजी में यह दूसरी फिल्म है कैमरून जॉन लेंड़ो के साथ फिल्म का निर्मान कर रहे है जोश्प फ्रीडमैन को मूल रूप से कैमरून के सहलेखक के रूप में घोशत किया गया था सेमिकोलान बाद में यह घोशना की गई की कैमरून, फ्रीडमैन, रिक जाफा, अमांडा सिल्वर और शेन सालेरनों ने अलग-अलग स्क्रिप्ट के लेखन प्रक्रिया में भाग लिया जिससे अंतिम लेखन क्रेडित एस पश्ट हो गया कास्ट सदस्या सैम वर्थिंग्टन, जोई सल्दाना, स्टीवन लैंग और जियोवानी रिबिसी ने मूल फिल्म से अपनी भूमिकाओं को फिर से निभाया, जिसमें से गोलनी वीवर एक अलग भूमिका में लोट रहे हैं नए कलाकारों में केट विंसलिट, क्लिफ कर्टिस, एडी फालको, मिशेल यो, जैमाइन प्लेमिंट और विंडीजल शामिल हैं कैमरून, जिन्होंने 2006 में कहा था कि अगर अवतार सफल हो जाता है तो वे इसके सीक्वेल बनाना पसंद करेंगे उन्होंने 2010 में प्राथमिक फिल्म की बड़ी उपलब्धी के बाद, The Way of Water के 2014 रिलीज के लक्षि के साथ प्राथमिक सीक्वेल पेश किये हाला की, तीन अतिरिक्ट सीक्वेल, प्राथमिक एक के लिए और एक नए यू का विस्तार करने की आवश्यक्ता के साथ फिल्म समू के पास लेखन, प्री प्रोडक्शन और द्रिश्य प्रभावों पर पेइंटिंग के लिए अतिरिक्ट समय था फिल्म के लिए प्रारंबिक शूटिंग 15 अगस्त, 2017 को शुरू हुई, 25 सितंबर, 2017 को न्यू जी लेंड में अवितार तीन के साथ साथ प्रमुक चित्रों का उप्योग करके मनाया गया शूटिंग के तीन साल से अधिक समय के बाद, फिल्मांग कनती दे सितंबर 2020 में समाप्त हो गया 23 चुलाई 2020 को नवीन तम होने के साथ फिल्म की नाट की अरिली जांट से कमदेरी थी वर्तमान में इसे 16 दिसंबर 2022 को रिलीस करने की योजना है जिसमें निम्न लिखित तीन सीक्वेल 20 दिसंबर 2024, 18 दिसंबर 2026 और 22 दिसंबर 2028 को रिलीस किये जाएंग